Agniveer योजना पर Modi Sarkar एक बार फिर से घिर गई है। Agniveer Amritpal Singh की शहादत पर जिस तरह का व्यवहार Modi Sarkar ने किया, उससे देश में नाराजगी देखी जा रही है। Amritpal Singh ने जम्मू कश्मीर के पूंछ में ड्यूटी के दौरान अपना सर्वोच्च बलिदान दिया। Agniveer Amritpal Singh ड्यूटी के दौरान गोली लगने से शहीद हो गए थे। वहीं सेना की तरफ से उन्हें सलामी नहीं दिए जाने को लेकर सियासी घमासान तेज हो गया है, जिससे Modi Sarkar मुश्किल में नजर आ रही है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट।
Agniveer Amritpal Singh की शहादत पर Modi Sarkar ने जैसी बेरुखी दिखाई, उससे विपक्षियों ने सरकार को घेरा। साथ ही मुद्दे पर सियासत भी तेज हो गई है। आपको बता दें कि शहीद हुए Agniveer Amritpal Singh को अंतिम विदाई ठीक से नहीं दी गई। उनके भाई पार्थिव शरीर को प्राइवेट एंबुलेंस से लेकर आए और शहीद के शव को भारतीय सेना की तरफ से सलामी भी नहीं दी गई। बताया जा रहा है कि गांव वालों के कहने पर स्थानीय पुलिस थाने के जवानों ने शहीद को सलामी दी। Modi Sarkar की Agniveer योजना पर इस घटना के बाद अब सियासत काफी गर्मा गई है। बिहार के पूर्व राज्यपाल Satyapal Malik, समाजवादी पार्टी, राष्ट्रीय लोकदल और कांग्रेस जैसे दलों ने केंद्र सरकार पर सवाल उठाए हैं। कांग्रेस ने ट्वीट करके लिखा है, पंजाब के रहने वाले Amritpal Singh Agniveer के तौर पर सेना में भर्ती हुए। वो कश्मीर में तैनात थे। 10 अक्टूबर को गोली लगने से वो शहीद हो गए। दुखद यह है कि देश के लिए शहीद होने वाले अमृतपाल जी को सैन्य सम्मान के साथ अंतिम विदाई भी नहीं दी गई। उनका पार्थिव शरीर एक आर्मी हवलदार और दो जवान लेकर आए। इसके अलावा आर्मी की कोई यूनिट तक नहीं आई। यहाँ तक कि उनके पार्थिव शरीर को भी आर्मी वाहन के बजाय प्राइवेट एंबुलेंस से लाया गया। ये देश के शहीदों का अपमान है। कांग्रेस ने एक्स पर किए इस पोस्ट के साथ शहीद Agniveer का वीडियो भी साझा किया है। पूर्व राज्यपाल Satyapal Malik ने भी पोस्ट करके लिखा, आज शहीद Agniveer Amritpal Singh का पार्थिव शरीर उनके गांव कोटली कला आया, जिसे दो फौजी भाई प्राइवेट एंबुलेंस से छोड़कर गए। जब ग्रामीणों ने पूछा तो उन्होंने बताया कि केंद्र सरकार की नई नीति के तहत Agniveer को शहीद का दर्जा नहीं दिया गया है, इसलिए सलामी नहीं दी जाएगी। मलिक ने यह भी लिखा है कि ये घटना साबित करती है कि Agniveer इसलिए बनाए हैं ताकि शहीद का दर्जा ना दिया जाए और फौज खत्म हो जाए। केंद्र सरकार को शर्म आनी चाहिए कि वो शहीद का दर्जा नहीं दे रही है। वहीं राजनीति के जानकार और विश्लेषक अखिल स्वामी ने भी इसे Modi Sarkar की नाकामी करार दिया है। db live ki report.
पंजाब के एक बच्चे को जिसने Agniveer योजना के अंदर पहले बैच में ज्वाइन किया था, उस, उसने शहादत दी है। और शहादत देने के बाद जिस प्रकार का हमारे देश के जवानों को एक प्रकार का वो दिया जाता है, तमगा दिया जाता है, उनको सम्मान दिया जाता है, वो सम्मान उस बच्चे को नहीं मिला। वो 20 साल की उम्र का बच्चा है, पंजाब का रहने वाला है, उसको एंबुलेंस से सादे तौर पे पंजाब भेज दिया गया, उसके पैतृक गांव में भेज दिया गया और उसको कोई पेंशन नहीं मिलेगी, उसके परिवार को कोई सहायता नहीं मिलेगी।